नमस्कार, kashish news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ रश्मि और दिन भर की पांच बड़ी खबरें लेकर हम हाजिर हुए हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत और नेपाल के बीच के रिश्ते की। आपको बताएं कि आज भारत के प्रधानमंत्री और नेपाल के प्रधानमंत्री के बीच बैठक हुई और इस बैठक में कई मुद्दों पर सहमति बनी है। बता दें कि भारत और नेपाल के बीच प्रस्तावित रामायण सर्किट के काम में तेजी लाई जाएगी। भारत पहुंचे नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात में यह फैसला हुआ है। बातचीत के बाद पीएम मोदी ने कहा कि दोनों देशों के बीच रामायण सर्किट का काम तेजी से पूरा किया जाएगा। मैंने और पीएम प्रचंड ने नेपाल भारत की पार्टनरशिप को हिट से सुपरहिट बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण फैसले किए हैं। इसके अलावा दोनों नेताओं ने भारत नेपाल के बीच नेबरहुड फास्ट पॉलिसी पर भी चर्चा की। इस दौरान हाइड्रो पावर डेवलपमेंट, एग्रीकल्चर और कनेक्टिविटी जैसे मुद्दों पर बातचीत की गई। चलिए दूसरी बड़ी खबर आपको बिहार से बता दें, जहां डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने आज एक बार फिर से 10 लाख रोजगार की बात दोहराई है। डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा कि हम इस और काम कर रहे हैं और जल्द ही बिहार में युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें कि एक लाख सत्तर हजार के अलावा बहुत जल्द दो लाख तीस हजार अन्य बहाली की जाएगी। ये बातें डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कही है। उन्होंने कहा कि वे 10 लाख नौकरी देने के वादे को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। बिहार में तेजी से इस दिशा में काम हो रहा है। शिक्षकों के 1.7 लाख पदों पर बहाली शुरू हो गई है और अब दो दशमलव तीन शून्य लाख अन्य नौकरियां मिलेंगी। तेजस्वी यादव ने गुरुवार को बिहार राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड के 245 सहायकों को नियुक्ति पत्र बांटा और इसी दौरान उन्होंने कहा कि सभी विभागों में रिक्तियों को भरने को लेकर डेटा मंगाया गया है, इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए। वहीं केंद्र और भाजपा पर निशाना साधते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि कुछ लोग 10 लाख नौकरी के बारे में पूछते रहते हैं पर अपने 2 करोड़ रोजगार के वादे पर कुछ नहीं बोलते। और देखिए, बिहार में भ्रष्ट अधिकारियों की कमी नहीं है। एक के बाद एक कई भ्रष्ट अधिकारियों के नाम सामने आए जो अपने कुर्सी का दुरुपयोग करते हुए संपत्ति अर्जित करते हैं और इसी कड़ी में आज एक और अधिकारी का नाम जुड़ गया है। बता दें कि भ्रष्टाचार के मामले में कैमूर जिले के मोहनिया सब डिवीजन के एसडीएम सत्येंद्र प्रसाद पर स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने अपना सिकंजा कसा है। एक साथ पटना, बेतिया और कैमूर में इनके 3 ठिकानों पर छापा पड़ा है। रेड के दौरान स्पेशल विजिलेंस यूनिट और सत्येंद्र प्रसाद और उनकी पत्नी के नाम के कई बैंक अकाउंट का पता चला है। साथ ही एलआईसी और एचडीएफसी बैंक में 25 लाख से अधिक निवेश और संपत्ति खरीदने के सबूत भी मिले हैं। एसडीएम ने 2019-20 में अपनी बेटी के नाम पर एलआईसी में 15 लाख रुपए एक मुश्त जमा किया था। इसके साथ ही पटना के फ्लैट और बेतिया में बनाए गए घर के डेकोरेशन पर उन्होंने एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए खर्च किए हैं। एसबीयू टीम को एसडीएम के पटना स्थित फ्लैट से तीन लाख रुपए की पिस्टल और पंद्रह लाख के जेवर भी मिले हैं। चलिए चौथी बड़ी खबर आपको झारखंड से बता दें, जहां लगातार नक्सलियों के खिलाफ पुलिस का अभियान जारी है और इसी कड़ी में आज के दिन की बात करें तो नक्सलियों और पुलिस के बीच एक बार फिर से मुठभेड़ हुई है और इस मुठभेड़ में एक नक्सली ढेर हुआ है। बता दें कि झारखंड के गुमला में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें दो लाख का इनामी नक्सली राजेश उरांव ढेर हुआ है। अंजन स्थित मारवा रोड जंगल में पुलिस ने ये कार्रवाई की। साथ ही बताया जा रहा है कि नक्सली किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के फिराक में थे। इसकी भनक पुलिस को लग गई, जिसके बाद पुलिस ने टीम का गठन कर कार्रवाई शुरू कर दी। पुलिस को आता देख नक्सली राजेश उरांव फायरिंग शुरू कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने मोर्चा संभाला और नक्सली को मार गिराया। बता दें कि उसके पास से एक राइफल भी बरामद किया गया है। और पांचवी और आखिरी बड़ी खबर आपको बता दें, फिलहाल बिहार के लोगों को गर्मी से राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग की तरफ से हीट वेव को लेकर अलर्ट जारी किया गया है और लोगों से यह अपील की गई है कि आप सावधानी बरतें। बता दें कि बिहार में एक बार फिर से लोगों को गर्मी की मार झेलनी पड़ेगी। मौसम विभाग ने प्रदेश के नौ जिलों के लिए हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान बारह से सत्रह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गर्म पछुआ हवा चलने की संभावना है। पछुआ हवा चलने से बिहार के कई जिलों में तपिश बढ़ेगी। मौसम विभाग ने प्रदेश के नौ जिलों के लिए हीट वेव अलर्ट जारी किया है। इसमें पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, नालंदा, खगड़िया, भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, अररिया और मधेपुरा शामिल है। बिहार के अलग-अलग हिस्सों में चार जून तक हीट वेव का असर दिखेगा। और दिन भर की पांच बड़ी खबरों में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपनी राय हमें जरूर बताइए। और साथ ही आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। कल एक बार फिर से हाजिर होंगे दिन भर की पांच बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।